Hello guys, this Navneet Mahant, department of agricultural entomology. आज हम बात करने वाले हैं Okra के डिफरेंट इंसेक्ट पेस्ट और उनके मैनेजमेंट के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता दें, okra is one of the most important vegetable crop which grown all over the world. Mainly ये Africa, America, Australia, India, Sri Lanka, Pakistan, Bhutan, Nepal etcetera countries में इसका कल्टीवेशन ज़्यादा होता है। ये जो Okra जो है ये प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स होता है, साथ में इसमें फाइबर भी बहुत अच्छे सोर्स, फाइबर का भी बहुत अच्छा सोर्स है। Okra की स्टेम का यूज़ वाटर फिल्टर में भी किया जाता है और इसके सीड का यूज़ ऑयल निकालने के लिए भी किया जाता है। इसका जो ऑयल होता है वो एडिबल होता है। बॉटनिकल नेम है एबेलमोस्कस एस्कुलेंटिस, फैमिली मालवेसी, ओरिजिन है इसका अफ्रीका। गाइस, इंसेक्ट्स पेस्ट जो है Okra में लगने वाले जो इंसेक्ट पेस्ट है मेन, उनमें से मेन है shoot borer, shoot and fruit borer, Iris vittella या फिर इरिस इंसुलेना। सेकंड है जैसिड, एमरेस्का बिगुटुला बिगुटुला। नेक्स्ट है white fly, Bemisia tabaci, aphid, Aphis gossypii और रेड कॉटन बग, डिस्डर्कस सिंगुलेटस। ये जो सारे इंसेक्ट पेस्ट हैं ये कॉटन में और Okra में दोनों में सेम होते हैं। दोनों में ही कॉटन और Okra दोनों ही क्रॉप में ये जो इंसेक्ट पेस्ट हैं ये डैमेज करते हैं, अटैक करते हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं okra shoot and fruit borer की, इरिस विटेला। इरिस विटेला जो है ऑर्डर लेपिडोप्टेरा फैमिली नॉक्ट्यूडी के मेंबर होते हैं। ये जो मॉथ होते हैं मीडियम, मीडियम साइज के होते हैं, जिनके जो फोर विंग होते हैं वो ग्रीनिश कलर के होते हैं, उनमें ग्रीन स्ट्रिक्स बने होते हैं। इनके जो मोथ होते हैं वो विंग स्पैम के साथ में 2.5 सेंटीमीटर तक चौड़े हो सकते हैं। जो इनका दूसरा स्पीसीज है Iris insulana, larva has cream coloured body and number of orange dot on prothorax. इनके जो लार्वी होते हैं उनके प्रोथोरिक्स में बहुत सारे ऑरेंज कलर के डॉट्स बने हुए होते हैं। This the diagram of Iris vittella and Iris insulana. इनके जो एग होते हैं इस स्कल्प्टेड एग होते हैं स्काई ब्लू कलर के, जिनको हम फ्रूट के ऊपर आसानी से देख सकते हैं। लार्वी जो होते हैं वो ब्राउनिश कलर के होते हैं, जिनमें वाइट कलर के स्ट्रिक्स बने होते हैं। एडल्ट के जो अग्र जोड़ी पंख होते हैं फोर विंग्स, उसमें पेल ग्रीन कलर या फिर पिंकिश कलर के स्ट्रिप्स बने हुए होते हैं। दूसरा जो है इरिस इंसुलेना, इनका आ, इनका जो लार्वा है वो ब्राउन कलर के होते हैं, जिनके प्रोथोरेक्स पे पिंक कलर के डॉट्स बने होते हैं। इनका जो प्यूपा है वो बॉट शेप्ड होते हैं, जो कि फ्रूट के अंदर ही या फिर पत्तियों के ऊपर बनते हैं। एडल्ट के जो इरिस इंसुलेना है उनके एडल्ट के fore wing silver green colour के होते हैं, जो कि यूनिफॉर्मली होते हैं। आ, इनके नेचर ऑफ डैमेज की अगर बात करें तो ये जो इंसेक्ट होते हैं इरिस इंसुलेना या फिर इरिस विटेला, दोनों दोनों ही इंसेक्ट के लार्वा ही क्रॉप को डैमेज करते हैं। जैसे कि मैंने पहले वीडियोस में बताए हैं, ऑर्डर लेपिडोप्टेरा के जो इंसेक्ट्स होते हैं मेनली उनके लार्वल स्टेज ही डैमेजिंग स्टेज होते हैं, लार्वा ही डैमेज करते हैं। Which bore into growing shoot bud, flowers and fruit and feed on the internal content. ये फ्रूट्स को, फ्लावर बर्ड्स को छेद कर उसमें एंटर कर जाते हैं और इंटरनल पार्ट्स को फीड करके उनको नुकसान पहुंचाते हैं। जो इन्फेस्टेड सूट या फिर जो फ्रूट होते हैं वो सूख के मर जाता है और पेड़ से गिर जाता है। The infested fruit जो है वो अजीब सा शेप में बन जाता है, deformed and so holes on them, उसमें मुड़ा हुआ या विकृत आकार का हो जाता है जिसमें छोटे-छोटे छेद दिखाई देते हैं, जो कि एग्जिट होल या एंट्रेंस होल हो सकता है। एंट्रेंस होल अगर होता है तो उसको इंसेक्ट अपने एक्सक्रीटा से, सॉलिड एक्सक्रीटा से प्लग कर देते हैं, बंद कर देते हैं। Due to larval feeding and presence of excreta inside the fruit become unfit for human consumption. क्योंकि ये अंदर से सड़ चुका होता है, एक्सक्रीटा के कारण सड़ चुका होता है और इंसेक्ट जो है उसको फीड करके नष्ट कर चुके होते हैं। इनके लाइफ साइकिल जो है लगभग 25 से 45 दिन में कंप्लीट होता है। जो फीमेल मोथ होते हैं वो सिंगल सिंगल अंडे देते हैं, फ्लावर बर्ड्स या ब्रैकेट्स या फिर लीव्स या फ्रूट्स के ऊपर में। रात के समय इनका मैचुअल फ्लाइट होता है और रात के ही समय ये अंडे देते हैं। एक फीमेल अपने पूरे जीवन काल में लगभग 200 से 400 तक अंडे दे सकती है। अंडों के हैचिंग 2 से 10 दिन तक के बीच में हो सकता है। मेनली इनका जो अंडा होता है वो 3 से 5 दिन में हैच हो जाता है। 3 से 5 दिन के पश्चात न्यूली हैच जो लार्वे होते हैं वो फीड करना स्टार्ट करते हैं। प्राइमरी कंडीशन में ये जो इंसेक्ट होते हैं इनके लार्वी इनिशियल स्टेज में आ, पत्तियों को स्क्रैप करके खाते हैं। लेटर ये शूट में बोर करके एंटर कर जाते हैं और इंटरनल पार्ट को फीड करते हैं। एक साल में इनका सात से बारह जनरेशन तक कंप्लीट हो सकता है। इनका जो लाइफ साइकिल का एक डायग्राम है जिसमें देख सकते हैं जो एक पीरियड है वो आ, दो से दस दिन में कंप्लीट होता है। लार्वल पीरियड चौदह से इक्कीस दिन में कंप्लीट होता है। प्यूपल पीरियड जो है सात से पंद्रह दिन तक चलता है और दो से पाँच दिन तक ये एडल्ट के रूप में जीवित रहते हैं। इस तरह से इनका जो लाइफ साइकिल है पच्चीस से पैंतालीस दिन में कंप्लीट हो जाता है और इनका जो कंप्लीट एक साल में इनका लाइफ साइकिल सात से बारह लाइफ साइकिल तक कंप्लीट हो सकता है। Next insect is okra jassid Amresca biguttula biguttula. Amresca biguttula biguttula जो है वो ऑर्डर हेमिप्टेरा फैमिली सिसेडिलिडी के मेंबर्स होते हैं। ये जो इंसेक्ट्स होते हैं पॉलीफेगस होते हैं, हाईली पॉलीफेगस होते हैं, जो कि बहुत सारे क्रॉप को डैमेज करते हैं। ये ऑर्डर हेमिप्टेरा के इंसेक्ट्स होने के कारण इनमें सकिंग टाइप माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं और ये जिग जैक मोशन भी करते हैं। मार्क्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन जो है in nymph are pale green in colour, adult is measuring 3.5 mm in length and wedge shaped, pale green color with a black spot on each forewing and two spots on vertex of the head. Head के वर्टेक्स में दो स्पॉट्स बने हुए होते हैं। ये जो इंसेक्ट्स होते हैं ये सकिंग पेस्ट होते हैं। प्लांट्स के टेंडर पार्ट से, प्लांट टिश्यू से आ, उनके सेप को शक करते हैं। जो इन्फेस्टेड लीफ होते हैं वो येलो कलर में टर्न हो जाते हैं और डाउनवर्ड जो है कर्ल हो जाते हैं। इन्फेक्टेड लीफ जो है वो ड्राई अप होके मार्जिन से पूरे ड्राई अप होके ब्राउन कलर में चेंज हो जाते हैं। गाइस एमरेस्का बिगुटुला बिगुटुला जो इंसेक्ट है इनका लाइफ साइकिल लगभग सात से पच्चीस दिन में कंप्लीट हो जाता है। इनमें इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाए जाते हैं। इनके जो एग होते हैं वो आ, सिगार शेप्ड होते हैं। ये जो फीमेल हॉपर्स होते हैं वो लगभग पंद्रह अंडे अपने पंद्रह अंडे लगभग अपने पूरे जीवन काल में देते हैं, जो कि चार से ग्यारह दिन में हैच होते हैं। चार से ग्यारह दिन में हैच होने के बाद में जो निम्फ होते हैं लगभग सात से पच्चीस दिन में कंप्लीट डेवलप होके एडल्ट बन जाते हैं और इनकी जो लाइफ साइकिल है लगभग पच्चीस दिन में, बीस से पच्चीस दिन में कंप्लीट हो जाते हैं। एक साल में इनका लगभग सात से ग्यारह जनरेशन तक कंप्लीट हो सकता है। Next insect is white fly. Guys, white fly Bemisia tabaci is also a polyphagous pest. ये जो इंसेक्ट है इनका होस्ट रेंज बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही वाइड होता है। ये कई प्रकार के क्रॉप में अटैक कर सकते हैं, just like tobacco, cotton, tomato, potato, okra, brinjal etcetera, हर प्रकार के क्रॉप में अटैक करते हैं। ये फैमिली हेमी फैमिली एलेरोडिडी ऑर्डर हेमिप्टेरा के मेंबर होते हैं। ये जो इंसेक्ट्स होते हैं ये बहुत ही छोटे माइन्यूट होते हैं, जिनकी बॉडी येलो कलर की होती है, बट इनकी पूरी बॉडी और विंग्स जो है वाइट कलर के वैक्सी स्केल से ढके हुए होते हैं, जिस वजह से इनको वाइट फ्लाई कहा जाता है। ये जो इंसेक्ट्स होते हैं ये शकिंग पेस्ट होते हैं, प्लांट के टेंडर पार्ट से सेल सेप को शक करते हैं। साथ में ये बहुत ही आ, कई प्रकार के वायरल डिसीज़ के वेक्टर भी होते हैं, वायरल डिसीज़ को ट्रांसमिट करते हैं और ये हनी ड्यू सिक्रेट करते हैं जो कि सूटी मोल्ड का कारण बनता है, जिस वजह से बहुत सारे फंगल ग्रोथ प्लांट्स में हो जाते हैं। आ, ये जो इंसेक्ट्स होते हैं अपने पूरे जीवन काल में मैक्सिमम 125 तक अंडे दे सकते हैं और इनका जो लाइफ साइकिल है लगभग 15 से 30 दिन में कंप्लीट हो जाते हैं। गाइस, बेमिसिया टेबेकाई का जो लाइफ साइकिल है फिगर में देख सकते हैं। Next insect is aphid. Aphid जो है यही पॉलीफेगस पेस्ट है, Aphis gossypii order Hemiptera family Aphididae. जो ओकरा एफिड है इसके आ, ये मेनली कॉटन, ओकरा और ब्रिंजल पे अटैक करते हैं। मार्क्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन जो है ये एडल्ट्स are to small, ये बहुत ही माइन्यूट पेस्ट होते हैं जिनका आकार मैक्सिमम टू एम एम तक लंबे हो सकते हैं, जिनका कलर येलो, ग्रीन या ब्लैक हो सकता है। बहुत ही सॉफ्ट पॉइंट होते हैं। They are provided with a pair of small tuber structure projecting out from dorsal surface on the posterior region of the body known as cornicles. इनके जो लास्ट एब्डोमिनल सेगमेंट्स होते हैं, जो पोस्टीरियर रीजन होता है बॉडी के, उसमें दो कॉर्निकल्स, एक जोड़ी कॉर्निकल्स निकले हुए होते हैं जो इनकी अलग पहचान कराते हैं। ये जो इंसेक्ट्स होते हैं ये भी सकिंग पेस्ट होते हैं जो कि प्लांट्स के टेंडर पार्ट्स से, फ्लावर बर्ड से, टिश्यू से सेल सेप को शक करके पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं। इनके वजह से, इनके फीडिंग की वजह से जो प्लांट्स होते हैं वो सिकुड़ जाते हैं, मुरझा जाते हैं और उनमें कई प्रकार के वायरल डिसीज़ भी अफेक्ट करते हैं। सीवियर इन्फेस्टेशन होने पे जो लीफ होते हैं वो कर्ल हो जाते हैं, stunted, stunted growth and gradual dying up resulting into death of young plants. जो यंग प्लांट्स होते हैं वो डेथ कर जाते हैं, मर जाते हैं। इनके लाइफ साइकिल की अगर बात करें आ, तो ये जो इंसेक्ट्स होते हैं इनकी लाइफ साइकिल लगभग 20 से 25 दिन में कंप्लीट होती है। जो एडल्ट फीमेल होते हैं इनमें पार्थोजेनेटिकली ब्रीड होता है, ब्रीडिंग पार्थोजेनेटिकली होता है। तो जो एडल्ट होते हैं, एडल्ट फीमेल, वो 8 से 22 निम्फ पर डे के हिसाब से आ, ले करते हैं, 8 से 22 निम्फ पैदा करते हैं, जो कि सात से नौ दिन में कंप्लीट एडल्ट बन जाते हैं। इस तरह से जो इनका लाइफ साइकिल है, एडल्ट बनने के बाद में ये लगभग एक हफ्ते तक ज़िंदा रहते हैं और इस तरह से इनकी जो लाइफ साइकिल है लगभग पंद्रह से बीस दिन तक, मैक्सिमम पच्चीस दिन तक इनका लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाता है। They are green और brown in colour. Adult is about two M M long and yellow green और black in colour with a pair of cornicles on the abdomen. Adults may be winged और विंगलेस। इनमें विंग्ड और विंगलेस दोनों टाइप के हो सकते हैं। जो लाइफ साइकिल स्पेन है ये मैक्स जो पंद्रह से बीस दिन का लाइफ साइकिल है, सीवियर कंडीशन होने पे या फेवरेबल कंडीशन होने पे इनका लाइफ साइकिल बहुत ही जल्दी कंप्लीट होता है। लगभग सात से दस दिन में इनकी लाइफ साइकिल कंप्लीट हो जाती है। इनका जो एक साल में ये कई जनरेशन तक पैदा कर सकते हैं। Next insect is red cotton bug. Red cotton bug is also a polyphagous pest. ये जो है मेनली कॉटन और Okra पे ही अटैक करते हैं, बट ये भी पॉलीफेगस पेस्ट होते हैं। कई प्रकार के क्रॉप स्पीसीज पे ये अटैक करते हैं। Red cotton bug red colour के होते हैं, जिन पे ब्लैक कलर के डॉट्स बने होते हैं। ये ऑर्डर हेमिप्टेरा फैमिली पायरोकोरिडी के मेंबर्स होते हैं। ये आकार में काफ़ी लंबे, चपटे और रेड कलर के होते हैं, जिनमें चटक लाल कलर होता है, चमकीला कलर होता है। Marks of identification, the adult insect is about 15 mm long, the male slightly shorter than the female. इनके जो मेल होते हैं फीमेल से छोटे होते हैं। जो मेल होते हैं उनका जो लंबाई होता है लगभग 12 एम एम होता है और फीमेल का 15 M M. The body is prominently red with transverse white marking on the head, sorry on the ventral surface.
The fore wing are half reddish and with brown और ब्लैक डॉट। जो शरीर होता है, जो विंग्स होते हैं वो रेड कलर के होते हैं और इनके पंखों में ब्लैक डॉट्स या ब्राउन डॉट्स बने हुए होते हैं। जो इनकी पिछली जोड़ी पंख होती है वो पूरी बॉडी को ढक के रखती है। The eyes, antennae and legs are blackish in colour. अगर इनके नेचर ऑफ डैमेज की बात करें तो ये जो इंसेक्ट्स होते हैं ये शकिंग पेस्ट होते हैं जो कि प्लांट्स के टेंडर पार्ट से सेल सेप को शक करते हैं। Both nymph and adult suck the leaf and fruit sap. The plants become weak. ये जो इंसेक्ट्स होते हैं ये क्लस्टर में अंडे देते हैं, 80 से 100 तक अंडे देते हैं एक साथ, और इनकी एग का हैचिंग लगभग 7 दिन में हो जाता है। ये जो इंसेक्ट्स होते हैं इनका लाइफ साइकिल लगभग 60 दिन में कंप्लीट हो जाता है। Minimum 45 days, maximum 90 days तक इनकी लाइफ साइकिल चल सकती है। ये जो इंसेक्ट होते हैं एक साल में इनका 2 से 3 जनरेशन बस कंप्लीट हो पाते हैं। गाइस, ओकरा में हमें इंटीग्रेट पेस्ट अपनानी चाहिए because okra is okra is vegetable crop जिसमें हम केमिकल इंसेक्टिसाइड का कम से कम यूज़ करना चाहिए हमें, इसलिए हमें इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट आईपीएम का इसमें यूज़ करना चाहिए। फर्स्ट है कल्चरल प्रैक्टिस। कल्चरल प्रैक्टिस में removal of alternate host near the okra field will help in minimising the infestation of shoot and fruit borer. अगर अल्टरनेट होस्ट को हटा दिया जाए, alternate host just like cotton, wild cotton या जूट या अदर जो अल्टरनेट होस्ट हैं उनको रिमूव कर देना चाहिए। Destruction of alternate wild and cultivated host will help in minimising infestation of white fly. White fly के अल्टरनेट होस्ट को भी हमें रिमूव कर देना चाहिए। इसके अलावा कुछ रेजिस्टेंस वैरायटीज़ हैं जो कि शूट एंड फ्रूट बोरर के प्रति काफ़ी रेजिस्टेंस होते हैं, जैसे कि Pusa Makhmali, H B fifty five, Kalyanpur Boni etcetera. ये जो इन वैरायटीज़ हैं ये काफ़ी हद तक आ, जो शूट एंड फ्रूट बोरर है उनके प्रति रेजिस्टेंस होते हैं। उसके अलावा कुछ वैरायटीज़ हैं जो आई वी आर आई से रिलीज्ड हैं वो भी रेजिस्टेंस हैं। दूसरा है कुछ जो रेजिस्टेंस वैरायटीज़ हैं जैसिड के प्रति रेजिस्टेंस है। कुछ इसमें वैरायटीज़ जो रिलीज़ किए गए हैं वो जैसिड के प्रति और वाइट फ्लाई के प्रति रेजिस्टेंस हैं, just like I I H R four, Punjab seven, A thirty etcetera. White fly के अगेंस्ट जो रेजिस्टेंस वैरायटीज़ है वो है Parbhani Kranti, H B seven, Namun, A E twenty two etcetera. ये जो वैरायटीज़ हैं ये काफ़ी रेजिस्टेंस हैं। हमें इंटरक्रॉप कर इंटरक्रॉप लगानी चाहिए, इंटरक्रॉपिंग करनी चाहिए लेगुमिनस क्रॉप के साथ में, जैसे कि काउ पी या काउ पी या फिर पीजन पी के साथ में हम इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं, जो कि एफिड और जेसिड के ट्रांसमिशन को रोकता है। Next is cultural practice. Cultural practice में हम मास किलिंग कर सकते हैं, प्लोइंग कर कर सकते हैं, समर प्लोइंग, क्लीन कल्टीवेशन कर सकते हैं और रेजिस्टेंस वैरायटीज़ जो है इनका यूज़ कर सकते हैं। जो रेजिस्टेंस वैरायटीज़ जो हैं, जैसे कि मैंने अभी कुछ देर पहले बताया, वाइट फ्लाई, जैसिड और शूट बोरर के लिए, रेड कॉटन बग के लिए भी कुछ रेजिस्टेंस वैरायटीज़ हैं, just just like I I H R four, Punjab seven, A E thirty etcetera. Next is mechanical and physical control methods. Just like हमको डैमेज जो फ्रूट हैं उनको रिमूव करके डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए, जला देना चाहिए। फेरोमोन ट्रैप का यूज़ कर सकते हैं, लाइट ट्रैप का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो मैक्सिमम सूट जो लेपिडोप्टेरॉइड इंसेक्ट्स होते हैं वो निशाचर होते हैं, रात्रिचर होते हैं, रात के समय एक्टिव होते हैं। रात के समय एक्टिव होने वाले मैक्सिमम पेस्ट जो हैं वो लाइट से अट्रैक्ट होते हैं, तो हमें इनको लाइट ट्रैप से ट्रैप करना चाहिए। Next is using yellow sticky trap for white fly and aphid. Next है biological control. Biological control just like Trichogramma chilonis. Trichogramma is egg parasitoid, इसको हम रिलीज कर सकते हैं शूट एंड फ्रूट बोअर के लिए। उसके अलावा ब्रेकोनिड्स जो है लार्वल पैरासिटॉइड, उसका भी हम यूज़ कर सकते हैं। एफिड, जैसिड, वाइट फ्लाई के हम, के लिए हम कॉक्सिनिडल कॉक्सिनिलिड जो बीटल्स हैं उनका भी हम यूज़ कर सकते हैं। लेडी बर्ड बीटल का यूज़ कर सकते हैं, इनका मास रिलीज़ करके, या क्राइसोपर्ला का हम आ, मास मल्टीप्लिकेशन करके फील्ड में रिलीज़ कर सकते हैं। एन एस के फोर परसेंट का हम स्प्रे कर अगर करते हैं तो एफिड के प्रति काफ़ी रेजिस्टेंस होता है एंड एफिड के लिए एंटीफीडेंट का काम करता है। क्राइसोपर्ला जो है वो फर्स्ट इंस्टार लार्वे को काफ़ी हद तक कम कर देता है। नेक्स्ट है केमिकल कंट्रोल। केमिकल कंट्रोल में हमें डेल्टा मैथ्रिन का यूज़ करना चाहिए। Deltamethrin ten percent E C ten gram active ingredient per hectare के दर से हमें यूज़ करना चाहिए।
Emamectin benzoate is also effective pesticide. Imidacloprid जो है दो से तीन स्प्रे कर सकते हैं। इमिडाक्लोप्रिड, स्पाइनोजेट, ये जो इंसेक्ट ये जो इंसेक्टिसाइड्स हैं ये सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड्स हैं जिनको हम एफिड, जैसिड, वाइट फ्लाई के अगेंस्ट यूज़ कर सकते हैं। साइपरमेथ्रिन, परमेथ्रिन, स्पाइनोजेट या कार्बोफ्यूरान एटसेट्रा का भी हम यूज़ कर सकते हैं। गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thank you.